Hello everyone and welcome back to my youtube channel आज हम आपको sentence के बादे बताएंगे sentence की definition क्या होती है के kinds क्या होती है sentence क्या होता है sentence is a group of words which makes complete sense जो हमें complete sense थे, वो हमारा sentence होता है जैसे example, Abhika is a girl, I live in Amroha ये sentence है ये फूरे आपको sense देने, सब्जेक्ट है, औब्जेक्ट है वर्ग है है तो यह आपके जो भी हमें सेंसें complete हों वह sentence होगे हैं coming to the kind देखे काइंस पर होते हैं there are four type of sentences first is simple sentence simple sentence क्या होता है पर फो simple जाते हैं जैसे she is my best friend I live in Amroha तो यह simple होगा है next is interrogate interrogate में क्या होते है question वाग कुछे है question किया जाते हैं जैसे what is your name where do you live can I help you can you do me a favor तो जो भी question mark है आप से question फुटक किया जा रहा है वह आपके interrogate होते हैं now coming to the next next is imperative imperative में क्या होते है command होती है order होता है request होता है और forward होता है मना किया जाता है इसके example जैसे please help me यह आपका request हो गया don't go there यह order हो यह मना किया जा रहा है listen to me मेरी बास सुनों यह आपको order दिया जा रहा है और learn your lesson by heart यह आपको advice दिजा नेक्स्ट कमीं फुदा नेक्स्ट नेक्स्ट चीज़ आपका एस्क्रेमेटोरी एस्क्रेमेटोरी की पहचान के है सबसे यह आपके एक एस्क्रेमेटोरी साइन होता है मतलब दंडा और बिंदा आपके जिल्भी याद कर सकते हो इसमें क्या होता है हम किसी को अपनी सदन फीलिंग्स पताते हैं जैसे हम बहुत खुश हैं तो हम कहें घुरा दुख है अलास बहुत चीज़ को देखे सप्राइज है तो वाव यह चीज़ हमारे एक आती है अंदर से फीलिंग आती है तो एक जाम्पिल इसके क्या होए एलास ही डाइड हुरा वी वाउ इस तरीके की जो सेंटेंस अंपिलूप लूप नोलब नहीं कमप्लीट से और हम ने आपको कैसी बता दिया की पो टाइप के होती है सिंपल हो गया आपके इंप्रेकिश एक इक लिडरेटिग और एक्वेरेटरी से रिगार्ड कोई आपको डाउट है तो आप हमसे कमसे कमस कर सकते हैं, यह आपके क्लासे सिस फंसर से एध प्रसरी पूछह पूछ